हेलो स्टुडेंट्स, माइसल्फ, बियल चोधरी, सीनियर बोटने फेकल्टी CLC सिखर, जो कि अपन डिसकस कर रहे थे, कि CLC जो प्रिवेश नीट एक्जाम के जो क्यूशन का सोलुशन आप सबको प्रवाड कर रही है, कोविड-19 के इस महामारी के संकट काल में CLC आपके साथ है, जो भी मेडिकल स्टुडेंट्स हैं, तो दोस्तों, प्यारे विद्यार्थियों, सभी अपन इन पेपर्स को बहुत अच्छे एक्स्प्रेंशन साथ सोलु कर रहे हैं, तो आप इसका बरफूर फायदा उठाएं, और और स्टुडेंट्स के लिए भी इसको शेयर करें, और सारी चीज अपने वाद इसको बताएं, तो आज का अपना जो टोपिक होगा, प्लांट मॉर्फोलोजी और प्लांट एनाटोमी, एन्साइटी सिक्वेंस में, कल मैंने डिसकस के था प्लांट डायवर्सिटी, जो औरल मॉर्फोलोजी और अनाटोमी तो स्लीक तो करी सूरूसल की शरज लिक अपना प्लाट वाद प्लांट एसर और और टोंट गना स्डोओक्राफुक्रेंस मॉर्शन सिक्वेंस॥ सुरू में पर बात करें कि अगर only ovary fruit formation में use हो तो true fruit होता है eucarpic और ovary के अलावा other part अगर use हो तो वो pseudocarpic यानि false fruit होता है लेकिन उसके बाद जो fruits होते हैं वो three type क्या होते हैं simple fruit, aggregate fruit और composite fruit simple fruit का में होता है कि single ovary या फिर syncarpus condition हो और अगर apocarpus condition है कि उसना आयता 2014 में apocarpus condition हो तो aggregation और complete influence, entire influence हो तो composite फिर अपने बात करते हैं कि जो simple fruit है वो दो type में dry fruit और fleshy अब dry fruit में indiscence fruit होता है, cyzocarpic होता है, discence होता है ay sputensil, bidhur और sputensil और fleshy fruit जो berry है, drip fruits है, palm है, hasparadium है अब जो dry fruit से indiscence में केरियोपसिस होता है के लिए जो आनाज पूल में पाया जाता है तो fruit से ये question है, तो मैं आप से बताना है, इसमें आप से पूचा है कि इस seed coat is not thin membranous, किसम बिज़नों पतला जिले में नहीं होता क्योंकि जो कुछ dry fruits होते हैं, इंडेंस होते हैं, उसमें क्या होता है कि seed coat और pericarp fuse होते है और pericarp, seed coat के साथ fuse होती है तो वहाँ seed coat बिल्कुल thin होते हैं, membranous form में नहीं है तो यहाँ पर देखो कि जो ground nut है ground nut, moon flea उसमें आपका fruit का type है, वो है, lomentum इसके लिए अपने बात करते हैं, gram तो gram में आपका है legume pod legume pod, तो यह भी dry fruit का type है but saizokarpic है यह भी dry fruit का type है, legume pod but dyesense है और maids, आप जानते हों कि जो अनाज होते हैं wheat है, maids है, यह भी dry fruit का type है karyopsis और यह in dyesense है आप जानते हैं, बिल्कुल मक्का का दाना, चावल का दाना, grain जो होता है वो fruit है, इसका बैच्छा, maids grain fruit है क्योंकि उसमें seed coat और परिका बिल्कुल अपना अलग नहीं कर सकते हैं तो membranus नहीं हो सकता है clear, fleshy और membranus नहीं हो सकता है अब जो coconut है वो simple fruit का टाइप ही है, coconut और simple fruit में यह fleshy fruit है fleshy simple fruit में बेटाजी यह fleshy fruit है और fleshy fruit में जो टाइप है वो group fruit है, mango और coconut तो mango और कोज से mango के अंदर आप जानते हो epicarp उसकी skin होती है फिर mesocarp जो आप जानते है fleshy mesocarp होती है जो edible है mango में और फिर endocarp उसमें stony होती है और डूफ़ fruit में endocarp नारेल में भी नारेल में आप जानते हैं coer है, jata है वो mesocarp है और फिर stony आपके endocarp है फिर endo sperm एडिबल होता है उसके अंदर clear तो coconut यहाँ पर आपका simple fleshy fruit और drew fruit है तो इन में से आपका answer will be according to this answer will be 4 clear अब अब आपन चलेंगे अगले next question पे तो next question है second question बहुत important question है और इसमें आपको अपन कहते हैं morphology में आप confused जाते होगी इतने examples रियाद नहीं होते हैं या फिर confused भूल जाते हैं तो थोड़ी से tricks use करनी पड़ेगी थोड़ा साथ चाच चलना पड़ेगा आपको trick के साथ question को solve करना पड़ेगा जो मैं इस question नहीं देखा आपको सीखाता हूँ question number second है among bitter gourd, mustard, brinjal, pumpkin, china rose, lupine, cucumber, sun hemp, gram, guava, bean, chili, plum, petunia, tomato, rose, vithania, potato, onion, alloy and tulip how many plant have hypogynous flower, hypogynous flower, मतलब अधो जाएंगी पुस्प कितनों में, अधो जाएंगी hypogynous, hypogynous condition क्या होता है, कि thalamus की top position पर ovary होगी ovary lies at top position of thalamus and all other floor will are below than ovary तो वो सारे below होंगी inferior और ovary is superior, hypogynous condition में अब ऐसे जब बहुत सारे example आजाएं, तो आप question को कैसे solve करें मैं आपको बताना जाएंगी students की जितनी भी आपके inside में families है bracy casey, accrucifery, mustard family, superior ovary, hypogynous condition, clear next आपके है solenacy, superior ovary, bicarple racing corpus, axial presence, superior ovary, clear आप बात करें, liliacy tricarpulary, superior ovary, आप बात करें, जो phabacy family है superior ovary, आप बात करें, चाइना रोजकी, जो मालवacy family है, superior ovary, तो अल्मोस इतनी फैमिलिया पढ़ते हूं, superior हैं, और अल्मोस्ट एक्जांबर hypogynous floor है, और superior ovary है, clear, अब superior ovary में क्या होता है, कैसे concept, ये थैलमस की position होती है, concept, और इसकी top position पे, top position पे यहाँ पे ovary lies होती है, ये top position पे ovary lies है, और other floral rules inferior condition में, तो all floral rules in inferior and ovary is superior, और अपन जब floral formula इसको represent करेंगे, तो इस form में अपन रिपरजेंट करेंगे, clear, अब जो बहुत कुछ होता है, मतला almost होता है, उसको आप यादी मत करूं, जो बहुत कम होता है, अब तीन type के होते हैं, ये आपकी condition है, hypogynous, कौन सी condition है, hypogynous, अब two other condition जो आपकी है, एक आपकी condition है, perigynous, perigynous, perigynous में थोड़ा सापन बाउल साइप होता है, thalamus, और जो periphery region होता है, यहां center पे ovary होती है, जो periphery region होता है, वहाँ अदर floor rule होते हैं, half periphery होता है, तो perigynous के example क्या है, perigynous के example आप याद कर लें, इसकी trick है PPR, trick क्या है PPR, बोले तो plum, plum, peach और rose, आलू, बुखारा, plum, आडू, peach और rose, PPR perigynous हो गया, तीन example आप याद हो गये, clear, बाकी almost होती हैं, और third आपकी condition है, यह first condition हो गई, यह second condition हो गई, third condition आपकी है, epigynous, epigynous में, epigynous condition में क्या होता है, कि जो ovary, जो thalamus है, thalamus, वो outward grow करता है, और complete उपर जाकर इसको fuse कर देता, यहां से, यहां fuse हो जाता है, और ovary inferior ते और all are superior होते हैं, तो जो epigynous condition में, ovary inferior, all are superior, just opposite to hypogynous, epigynous के अंदर, अब आप इस्टुटें दिमाग लगें, कि epigynous के example है, epigynous में, cucumber यानि gods, पूरा cucurbitace, cucumber god यानि पूरा cucurbitace हो गया, clear, इसके अलावा अपनवात्रे की ray flow rate of sunflower, और इसके अलावा गवावा, तो गवावा, ray flow rate of sunflower, और बाकी आप समझ सकते हैं कि पूरा god, यानि gods मतलब cucurbitace पूरी, clear, तो यह उसके example आप याद कर लें, अब आपको अगर epigynous और perigynous के याद हैं, तो EI family 2.15 में perigynous का exam पूछा गया है, आपके शुम वह भी कर दोगे, और यह दो याद हैं, और आपको जाए 22 example दो, 22 example दो, 20, 30 example दो, कितने भी example दो, और जो इन दोनों का आप उसमें से अठा दी, तो आपका वह आण्षर हो जाएगा, आप देखो अपना अठाते हैं, clear, मैं color change करता हूँ, अब मैं अठा रहा हूँ, कि जो जो जिनमें epigynous है, perigynous उनको अठाता हूँ में, तो hypogynous आपका आण्षर हो जाएगा, तो first of all, गवावा, यहां से अठा जाएगा, गवावा, उसके बाद, plum, दो, उसके बाद, रोज, तीन, उसके बाद, आपका बेटा गवावा अठा गया, sorry, पहले bitter gourd, first, bitter gourd के बाद, pumpkin, two, फिर आपका cucumber, three, फिर आपका गवावा, four, फिर आपका plum, five, फिर आपका रोज, six, तो यह six अठ गए, और यह total है, 21, आप 21 में से आप six को अठा दो, तो six को अठा दो, answer will be first, 15 हो जाएगा, यानि 15 में, अब यहां पर आप फिर और पूरा भी देख लें, कि mustard, superior हो री, क्योंकि यह brisicase से है, brinjal, superior, solenusica member है, china rose superior, malusica member है, leupine superior, phabesica member है, sunhem phabesica member है, gram phabesica member है, clear, bean phabesica member है, solenusica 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 member है, lilyasica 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 member है, आपर 6 बिटर गर्ड पंकीन कुकुम्बर गवावा प्लम और रोज शिक्स को आप रिमूव कर दो तो रिमेनिंग 15 शिक्स को रिमूव करते रिमेनिंग कितने 15 तो आंसर विल भी फस्ट तो बहुत इंप्रोटेंट क्यूशन है अब इससे आपको मैंने पूरे जो भी इंसर् है उसका मैंने ओल पूरा टॉफिक आपके सामने कवर कर दिया ठीक है तो बहुत अच्छे सब्सक्राब त्यार करोगी थैंक्यू नेक्स्ट नेक्स्ट क्यूशन नमर थी इन चाइना रोज चाइना रोज फ्लोवर आर चाइना रोज गुढ़ल में पुस्प कैसे होते हैं तो बहुत वाँ अब आपके मालवेसी फैमेली तो नहीं लेगिन चायना रोज की फो सारी कंडिशन्स आपके हैं, इसमें यूनिक करेक्टर होते हैं, मैं बताओं आपको चायना रोज में, सबसे पहले जो मालवेसी फैमेली होती है, हिबिसकस, रोजा साइनेसिस, चायना रोज, मेलोकुल, उसमें floral character में आपको मैं बताऊं तो actinomorphic है superior है pentameras floor है क्योंकि pentacarpillary pentacarpillary pentalocular clear और axial presentation है इस malvasive family को unique character ने तो twisted estimation व्यावर्थि दलवीनियास twisted जो कुछन बार-बार पुछाता है कि जो petal के margin है petal के margin एक particular direction में next one को और लेप करते जाएंगे तो particular direction होगी next one को overlap करते जाएंगे clear तो next one को overlap करते यह twisted estimation हो गया तो twisted estimation है ऐसे stemmen में adelphi होगी तो monodelphus condition है monodelphus है ऐसे उनका enter जो है enter है उनका तो वो monotheques होगा enter monotheques होगा तो enter का monotheques होना stemmen में monodelphus condition होना और twisted यह Malwesi के unique character है characteristic character है तो अब अपनी आपर देखेंगे की gyomorphic यह तो wrong हो गया क्योंकि actynomorphic है hypogynous सही है implicate possibly नहीं wrong हो गया gyomorphic फिर wrong हो गया clear यह भी wrong हो गया epigynis possible ही नहीं twisted estimation आ गया actynomorphic china rose आप जानते हो कि वही मैं आपको बताना चाहूँग इस वह बाचरında सारी फैमिले एक्टिनोमोर्फिक होती थी यहेंस कटिनोमोर्फिक हाइपोगाइनेिज मैंने खbahnता है कि मालविसन यह स्वेयर वहरी है थी है तो हैक्टिनोमोर्फिक हाइपोग्ईनेस with twisted estivation जो उसका unique character है तो actinomorphic symmetry of flower hypokyanus जो condition है और twisted estivation तो according to this question answer will be third और यहाँ देखो actinomorphic epokyanus possible ही नहीं है और with wall weight estivation clear? तो यह possible नहीं है यह भी wrong हो गया तो according to this question answer will be third तो यह भी होत अच्छा question था ठीक है student then next question number four placenta and pericarp are both edible portion बीजांडासन और फल बीती दोनों खाने योगवा किसमे है बहुत अच्छा question है clear? तो placenta और pericarp दोनों ही खाने योगवा किसमे है तो fruit से related है और मैंने आप से बताया था कि simple fruit dry, maybe dry और flussy तो flussy प्रूप fruit, mango coconut और berry fruit होता एक तो berry berry fruit generally berry जो fruit है वो solenacy family में दो टाइब फ्रूट होनी बेरी manly fruit होता हुँ आँका अब बेरी में bicarpulary superior ovary form करती है bicarpulary superior है अब आप जानते हो solenacy में bicarpulary condition भी है superior भी है bicarpulary shrinkar superior और bilocular condition है कि दो कारपल जहां margin fuse हो रहे हैं septa भी form हो रहे हैं और placenta इसका obliqually carpul obliqually arranged है और placenta swollen placenta फुलावा placenta है clear जैसे आप tomato को ऐसे काटे हैं तो दो septa हैंगी बीजों फुलाव बीजांडासन वहां बहुत सारे seeds आएंगी ovils वहां लगे होते हैं clear तो वो आप जानते हो कि tomato में tomato में आप देखते हो कि tomato berry fruit है tomato में जो edible part है tomato में आप pericarp pericarp का मीन क्या हो गया कि tomato में आप epicarp को भी edible है mezocarp भी edible है और plus endocarp भी क्या है edible है और plus placenta तो pericarp epicarp, mezoc, endo और placenta pericarp plus placenta तो यहां पर आपका answer will be third tomato क्योंकि apple में तो आप जानते हो कि थैले मस से तो apple में तो edible part का tomato हो गया answer बनाना और potato नहीं हो सकता तो answer will be third clear next question number five question number five है when the margin of sapal or petal or one or another without any particular direction the condition trimmed edge कि जब भाये दलपुझ या दलपुझ की केनारे बिना किसी विशेश दिसा के एक दूसरे को अतिशादित करते हैं अतिवयापित करते हैं इस condition को आप क्या कहेंगे dear student आप ध्यान दें अभी मैंने आपको बताया था कि अगर और लेपिंगी जो condition है वो particular हो यदि particular direction में और लेपिंग हो तो इसको आप बोलते हो twisted estimation twisted जो किसमे है मालवेसी में चाइना रोज में और अगर जैसे ये जो posture ये पैटल ये दोनू margins के अंदर ही हो तो ये particular direction नहीं होगी clear उसके बाद में इस फोम में हो तो ये आपका होता है imbrigate clear गुलमोर के Asia में क्या होता है imbrigate जो किसम बार-बार आपसे पूचा गया है तो अगर और लेपिंग है लेगिन particular direction में नहीं है तो imbrigate हो और ये NCI ने बिल्कुल 100% दे रखा है कि और लेपिंग परजेंट बड़ नोट इन particular direction तो आप समझ सकते हैं वेक्जिलिरी होता जाए गुमोर्फिक तो वेक्जिलिरी नहीं होगा ट्यूश्टेड में particular direction होती है वो और वेट में और लेपिंग ही नहीं होती है तो answer will be second clear तो ये आपकी हो गई next आपने बात करते हैं question number 6 तो देखो student an example of edible underground stem खाने योगी भूमी के तने काने में से उधान कौन सा है तो आप समझ सकते हैं कि यहां first option हो गया carrot carrot tap root system का modification है conical root tap room का food storage के लिए ये तो root है clear और उसके बाद ground nut तो ground nut के अंदर तो आप समझ सकते हैं कि edible fruit की बात आजाती है और sweet potato तो sweet potato जो सकरकंध है वो root ही है adventist root का modification है adventist root का modification tuberous root है ना tuberous root clear फिर है potato underground stem है potato potato आप देखते हो आई बढ़ होती है clear तो potato आपका underground stem है तो according to this question answer will be 4 clear next question number 7 which of the particular type of drug that is obtained from the plant whose flooring branch is so below कौन सा vicious प्रकार का मादक दर्ज उस पोदे से प्राप्त हो जिसकी एक पुस्पिस्सा का नीची दिखाई गई है वैस्चे तो ये question आपकी जो disease chapter है जो लोजी में उससे है फिर मैं बता जाता हूँ कि ये डठूरा है और इससे आप जानते हैं कि हेलो सिनोजन्स अप्टेन होते हैं तो अकॉर्डिंग दिसकी जो आंसर विल भी फर्स्ट किलियर नेक्स्ट क्योशन नम्मर एट कील इस दा क्रेक्टरिसिक फीचर ओफ लोर कील नो तल किसकी पुस्पा बिलक्सन है यह क्यूशन बहुत इंप्टेन बार-बार आ गया है जो बेटा जी आप समझ सकते हैं जो फाबेसी फैमेली है उसमें फाइब पैटल होते हैं फाइब पैटल होते हैं सबसे लारजेस्ट जो पॉस्टिर्स सबसे लारजेस्ट जो पैटल होता है उसको पन बोलते हैं वेगजीलम बार-बार ये कुछना आ गया वेगजीलम इस्टेंडर किसे कहते हैं तो largest petal उसको आप कहते हो वेगजीलम इस्टेंडर्ड उसके बाद two-lateral two-lateral आपके होते हैं जिसको आप कहते हो two-lateral wing तो wings two-lateral wing lateral condition में आपके होते हैं तो 1, 2 और next जो anterior होते हैं वो आपके fuse होते हैं तो ये kylia carina kylia carina kylia carina तो ये 2 fuse तो ये condition आपके होती है 1, ये condition ध्यान से सुनना 1 plus 2 plus 2 ये आप उसके family फाबेशी में आप देख सकते हैं इसको आप vacillary estimation आप कहते हैं तो आप कहरेंगी कील ये जो carina वो किसका characteristic character है ये किस मुषबा बिलक्षन है बेटो मेटो में नहीं तो यहाँ तो एक्जिल प्लेसेंटेशन है clear और वालुए टेस्ट ये आप टुलिफ पोसिबल ही नहीं है, इंडिगो फेरा और अलोई, तो यहाँ पर आणसर आपको जाएगा इंडिगो फेरा, क्योंकि इंडिगो फेरा phabesip है, मेरे से related है, एक निला रंजक है डाई है, clear? तो according to this question answer will be third clear है, next question number nine perigynose, floral and founding परी जाएंगे, उसकिस में पाए जाते हैं तो मैंने आपको शुरू में पूरा समझा दिया कि perigynose में half inferior ovary होती है और perifree पर other floral part होते हैं, clear? अब आप perigynose में से trick बताई थी, PPR तो perigynose की trick क्या बताई थी, मैंने? PPR, previous question में तो perigynose की trick मैंने आपको बताई, PPR बोले तो क्या है बेटाजी? Plum, Plum, Peach, Plum, Peach और Roge Plum, Peach, Roge में आपका perigynose condition होती है अब यहाँ पर Guava में epigynose condition होती है यह भी epigynose condition होती है यहाँ superior ovary है ने hypokynose condition होती है तो epi, epi, hypo और यह perigynose का रोज, PPR तो according to this question answer will be first तो 9 question answer क्या होगा? First, next question number 10 Actinomorphic, Bisexual, K5, Clear, C5, A5, G2 और यहाँ पर आप समझे, epigynose condition है Cepal 5, Gamma Cepalus, Petal 5, Gamma Petalus, Stamin 5, Olandrus, Bicarpularis incarpus superior ovary is the floral formula of यह किसका floral formula है, किसका पुस्टूत्र है तो students आप ध्यान दें, यह किसका floral formula है यहाँ पर आप देखना चाहोगा कि Actinomorphic Bisexual, लेकिन Pantameras और epipetalus condition भी, Bicarpularis incarpus तो यह solenacy family का formula है solenacy family का और solenacy family में यह conditions है क्योंकि यह तो tetramerus भी, C4X condition होती है यह sasbenia अभी मैंने आपको बताया था जिसमें वेकजली आपका होता है यह liliacy family में trimeras condition होती है यह pitunia, यह solenacy family का example है, तो according discussion answer will be 4 4 answer होगा pitunia और pitunia solenacy family का है, और यह जो floral formula solenacy का है, इसलिए आप निकाल सकते हैं solenacy pentameras है, solenacy में bicarpularis, syncarpus, bilocular और आप समझ सकते हैं कि agile presentation है clear, तो यह सारे character किसके है, solenacy family के हैं तो according this answer will be 4 next question number 11 among china roads mustard, brinjal, potato, guava cucumber, onion and tulip how many plant have superior और तो good अलुद, अलुद, खीरा, प्याज, tulip में कितनों में उर्द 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 अंडा से हैं superior होगी कितो है, superior होगी है hypokinase condition होगी, और वही जो मैंने second question आपको बताया था 15 answer वाला, तो वहां मैंने बताता है कि perigynase को और epi को अठा दो तो किसको बता दोगी, hypokinase को बता दोगी अब यहां दो बहुत कम example है easy नहीं बता सकते हो, perigynase perigynase, जो परी जाएंगी condition होती है, clear perigynase, तो परी जाएंगी में क्या PPR, अभी मैंने आपको बताया plum peach, रोज epigynase, epigynase में आप समझ सकते हो कि gourds होते हैं और cucumber जो है बाकी refloreate और guava, clear epigynase, तो अब आप यहां पर अठा दो आप से पूछा है hypogynase, superior overi hypogynase, condition में superior overi होती है, clear, तो अब आप से इसमें अठा दो, कि hypogynase superior overi, चाइना रोज में होगा क्योंकि मालबेसी है mustard इसमें होगा basic इसमें होगा, बेंगन आलू solenis इसमें भी होगा, clear one, two, three, four लेकिन guava में नहीं होगा clear, cucumber में नहीं होगा clear, इसमें होगा तो यह आपका five हो गया और इसमें आपका होगा तो यह six हो गया clear, तो इनमें epigynous condition है अमरूद खीरा के अंदर clear, गव और cucumber में और बाकी आपके होगे, तो according to this question answer will be four, यह six तो six में क्या है, hypogynous superior ovary condition है, तो answer will be four, clear six example आपके होगे next question number 12 flower are unisexual किसमें पुस्प एक लिंगी होते हैं तो देखो flower maybe bisexual और unisexual, अगर androsium, gynosium, A and G androsium, gynosium both are present within flower, तो bisexual अब इनमें से कोई एक भी है, A है बट G नहीं तो estaminate flower है और G है बट A नहीं है, तो pistillate flower है, clear अब तब unisexual flower है अब आपन कहते हैं, unisexual flower किसमें होता है मेज में होता है unisexual लेकिन दोनों टाइप की unisexual SM plant पे होते हैं, तो monosyus plant होता है और papaya में आपका होता है वहाँ dyesus plant होता है, clear तो यहाँ चाइना रोज में bisexual flower है, clear और आप जितनी family पढ़ते हैं mustard, bracy, c, bisexual flower है malvacy, bisexual है lilacy, bisexual, phabacy, bisexual है, solenacy bisexual है तो यहाँ malvacy family bisexual है, clear lilacy family bisexual है, clear और यह p, phabacy family bisexual है, लेकिन जो मेज, यहनि मक्का मेज, और जो कुकुम्बर है यहाँ पर क्या है, unisexual floor है तो मेज, कुकुम्बर में क्या होता है, unisexual floor, according to this question answer will be 4, clear next question number 13, root play insignificant role in absorption of water in, किसमें जड़े जलावसो sun में नगणने कारे करती है तो भई, मटर होता है, उसमें तो अच्छे से काम करती है, taproot system होता है और wheat में fibrous है, वैसे monocoat है, crops है, तो वैसे water की requirement होती है, और sun floor में भी होता है, तो पी में भी है लेकिन यह पिस्टिया, आई कोर्निया जो पिस्टिया है, यह जो पिस्टिया है यह aquatic plant है अब आप समझ सकते हैं कि aquatic plant में, aquatic plant में aquatic plant में, आप जानते हैं पुरा plant body ही water absorb कर लेता है, तो root उतनी develop नहीं होती है, आई कोर्निया और पिस्टिया में, किले स्टुडेंट, तो according discussion answer will be 4, किले next question number 14 exile presentation presenting, इस्तंभी यह किसमें होता है, पहुत important question मैं आपको यह trick यहाँ पर भी बताऊंगा कि ब्रेसी के सी फैमेली में parietal presentation होता है अगर आपन बात करें फाबेसी में प्रेसेंटेशन होता है लेकिन अपन सब से फाबेसी में marginal presentation होता है मैं आप सब से तीन फैमेली बताता हूं solanese, bi-carpulary, bi-locular, syn-carpus, superior ovary, tri-carpulary, trilocular, syn-carpus, superior ovary, lilyasi, penta-carpulary, penta-locular superior ovary, china rose, malvacy, और onion, lemon marine में भी आपका होता है axil presentation, clear, क्या होता axil present, carpal के जो margin है जहां touch करते हैं वहां से एक septa carpal के जो margin है जहां touch करते हैं वहां से एक septa center के और grow करता है और center पे एक axis होता है यहां पे many ovules इस पे लगे होते हैं तो यह आपका क्या है axil presentation है clear तो आपको में बताना चाहता हूँ कि जैसे यहां three carpal है माल लो one three carpal है one two और क्या three three carpal margin जहां touch करें वहां से septa आएगा यह septa हो गया और यह septa हो गया यहां central axis होगा और इस पे oeules होँगे तो जितने carpal number of carpal equal to number of septa tricarpulary, trilocular और axil तो यह आपका होता है axil presentation और आप जानते हैं कि tomato को आप cut करो तो two septa आएगे तो bicarpulary, bilocular और वह obliqually arranged होंगे carpal और solen placenta होगा solenacy का सबसे important character है और यह आपका tricarpulary, trilocular lilicy family में होगा pentacarpulary, pentalocular किसमें आपका होगा malvishy family में होगा clear तो आप समें इनमें से किसमें होगा P में marginal presentation है clear argymone या mustard में parietal presentation है dientas में free central presentation है लेकिन जो lemon है lemon में आपका क्या है मैंने बदाए लेमन में आपका excel presentation है आप निम्बू को आप cut करेंगे तो sept आएंगे और center पर आपके seed and ovule थे तो आप समझ रहें कि lemon ही आपर answer होगा recording this answer will be 4 clear? next question number 16 stem modified into flat green organ performing the function of leaves or known as stem के modifications दो तीन मोड़ी भी महासे 100% question आता है आप देखते हो कि philoclade philoclade आपका होता है परनाब इस्तम परनाब इस्तम परनाब इस्तम में क्या होता है कि complete संपून तना flat और green हो जाता है और inside mucilage store होता है flat and green और unlimited growing उसमें branch होती है आगे सागे grow करती जाती है आप ओपंसिया में देखते हो cutters में देखते हो और leaf वहाँ spine में modify हो जाती है तो यह flat green बढ़ा दिया ना flat green organ perform function of leaves leaves का function में कहा है photosynthesis और यहाँ इस function of conform कर रहा है stem flat green stem तो वह stem का modification है philoclade प्रनाब stem इसके लाग cladode होता है तो cladode में तो limited or one या two जो inter node होती है वही इसमें होती है cladode में तो asparagus में तो यहाँ पर philode और इसके लाग केश चेए तो leaf come modification है philoclade यह flat green stem है जो flat green organ है जो leaves की तरह function करेगा तो यह आपका philoclade clear पनाब stem जो पंसिया में नागफनी में है और scale cladode तो यहाँ पर answer will be second तो बहुत important question है clear next question number 17 the standard petal of a papillinesis is also called अभी मैंने आपको बताता है papillinesis बोल दो चाहिए इसको वेक्जिलरी बोल दो तो इसमें जो आप कहते हो कि जो standard standard जो सबसे largest petal होता पॉसरी petal होता है फिर two lateral होते हैं और two anterior आपके इस फोम में आपके होते हैं इसको आप कहते हो वेक्जिलम तो papillinesis बोले मानक दल को आप अन्य किस नाम से जानते हैं वेक्जिलम clear तो papillinesis तो sun floor में होता है कहरीना कोई मतलब भी नहीं है वेक्जिलम according to this answer will be second yes or no clear है और बहुत important question student ध्यान देश के उपर next question number 18 tricarpulary syncarpus gynosium is found in floor of बहुत important question आप जानते हो कि most of monodicodes में pentameras condition होती है एक brassication में tetrameras है और monocodes में trimeras होती है तो liliacy यह monocode है poesi, gramini आप समझ सकते हैं कि liliacy में tricarpulary अभी बताया मैंने tricarpulary trilocular axil placentation syncarpus यह सोर नो तो tricarpulary syncarpus gynosium कहां होगा तो आपकी family होगी liliacy तो according to solenacy pentacarpulary है और आप जानते हो यहां पर ovary, gynosium आप जानते हो यहां पर monocarpulary है यहां पर आपका हो जाएगा tricarpulary, liliacy family तो according to this question answer will be 4 clear? then next next अपन बात करते हैं question number 19 cotyledon of maize grain is cold मक्का के दाने की बीजपतर क्या आप जानते हैं dicote में 2 cotyledons होती है और monocote में reduce हो जाता है epiblast और single cotyledon होता है इसको आप कहते है scutellum scutellum बहुत अच्छा question आता है scutellum answer will be 3rd clear? next question number 20 which of the following is not a stem modification निमन में से कौन एक तने का रुपांत्रन नहीं है इन बावी stem का modification नहीं है तो आप समझ सकते हैं कि thorn of citrus citrus और बोगन विले एक आटे तो stem का modification है tendril of cucumber यह भी stem का modification है दोनुई stem homologus है दोनुई stem axillary bird के modification है clear? अब आप कहते हैं कि flattened structure of open sea open sea चप्टी सरचना भी आया था तो वह भी stem का modification है philoclade photosynthesis के लिए specific modification है clear? अब picture of nephanthes nephanthes का जो घठ है picture plants रोते हैं यह leaf का modification है clear? तो आप समझ सकते हैं कि यह stem का modification नहीं है तो according to this question answer will be 4 clear? बहुत important question next question number 21 match column first with column second and select the correct option using the given below column first को column second से सुमिलित कीजिये तता नीचे देगे कूट का प्रयोक कर सई विकल्प को चुनिये तो column first and column second clear? अब आप कहते हैं कि still fuse together आपस में जुड़ो है इस्तरीकेसर बहुत कारपल या पिस्तल आपस में पिस्तिल fuse together आपस में जुड़ो इस्तरीकेसर तो आपकी condition क्या होगी syncarpus formation of gamet युगमों को का बनना तो gametogenesis और high P of higher ascomensities तो आप समझ सकते हैं कि high P of higher ascomensities तो डाइकेरियोटिक होती clear है कि नहीं है और आप कहते हैं कि जो unisexual female floor है तो पिस्तिल मैंने कहाता है कि एगर A and G androsium गarnisum दोनों तो bisexual floor है clear bisexual और A या G में से कोई एक है तो A है तो staminate और G है तो pistillate clear तो यह आपकी बात होगी अब according discussion A में क्या है A में third तो A में third का option है कि third option फिर आप समझ सकते है कि B में क्या है तो B में first clear फिर C में क्या है C में four और D में क्या है second according discussion answer will be third तो answer क्या होग आपका third होगा है के नहीं है third answer होगा इसमें clear तो अब आपन बात करते हैं, next question की, question number 22, the term polyadolphus is related to भाव संगीपत किससे समन्दित है, तो student आप ध्यान दें, मैंने आपसे बताया था कि stamen में, तीन पार्ट होते हैं, filament, connective और enter, अब, cohesion एक बात होती है, एक addition होता है, cohesion का मिन होता है कि similar type के floral wool, एक ही प्रकार के push-bitr आपस में connect हो, आपस में जुड़े हो, तो आपको होता है cohesion, सह संजन, कहते हैं न सह संजन, समान प्रकार की ओनों में, सह संजन बलभीत होता है, clear, cohesion, सह संजन, addition होता है, अलग-अलग में, तो जैसे अगर मालनों की जो epipitalis है, epipitalis condition है, तो ये addition का example है, clear, ये epiphylis जो आपका condition है, ये भी addition का example है, इन cohesion, अब cohesion में, मालनो, stamen के filament-filament जुड़ जाएं तो उसको आप करते हो, अद्रस condition, उसको अदलफी condition, filament-filament, अदलफी condition, anthranthus syngenesis, और completely syngenus, तो filament-filament उसको आप अदलफी करते हो, अदलफी तीन होती है, monodalphी, diadalphी, polyadalphous condition, तो यहाँ आप से पुचा है क्या, polyadalphous condition, monodalphous होती है, चाइना रोज के अंदर, diadalphous, diadalphous 9 plus 1 फाबेशी में, मतर में, clear, और polyadalphous होती है, citrus में, तो ट्रम polyadalphous related to androsium, corolla, calyx और gynosium, तो किसे related होगी, androsium sensitive में जा रखा है, तो according to this answer will be first, बहुत important, next, question number 23, how many plant among indigophera, sasbenia, salvia, allium, alloy, mustard, groundnut, reddish, gram, trnip, have stem with different length in their flower, कि इन में से, कितने पुदव पुस्व में, पुंकेसरों की लंबाई भिन भिन होती है, बहुत important question है, नीट, second, जो 2016 का, और बहुत important question है, students, और ये question, बहुत टोपर बचों गलत वादा, बहुत तरीके सीखनास का concept, देखो में आप बता दू, कि ये कह रहा है कि इस्टेमन जितने भी है, उनमें filament के सब में same, most of family में same length होती है, लेकिन कुछ family में filament की length में variation होता है, अब ये दो type का variation होता है, ये condition आपके होती है, tetradynamus, tetradynamus का mean हो गया, tetradynamus, चतुर धिर्गी, तो tetradynamus किस family में होता है, आपके होती है, basic family, mustard family, तो जो mustard family है, उसमें आपका होता है, tetradynamus condition, यानि स्टेमन का नमबर कितना होता है, 2 plus 4, 6, 2 short or 4, long, तो 6 होते हैं, tetradynamus, चतुर धिर्गी, mustard family के अंदर, और एक आपका होता है, di-dynamus, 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 और di-dynamus आपकी जो condition होती है, 2 plus 2, वो साल भी आमें होती है, तो पूरा basic family, सलजम, मूली, गोबी, ये सारा जो सरसों, पूरा basic family है, तो ब्रेशी के सी में तो tetradynamus, और साल भी तूल सी में आपका होता है, di-dynamus, अब यहां से आप निकालो आरा हम से, कि यहां पर साल भी हो गया, di-dynamus, साल भी हो गया, clear, फिर आप समझ सकते हैं, mustard family सरसों हो गया, मूली हो गया, it means, यहां आप देखें, कि साल भी हो गया, one, फिर आप समझ सकते हैं, कि mustard हो गया, है न, फिर आप समझ सकते हैं, redis हो गया, तो one, two, three, और उसका टरनिप, सल जम, ब्रेशी का रपा, आप समझ सकते हो, कि ब्रेशी के सिफेमेली से हैं, तो four हो गया, तो इसमें क्याता है, कि ब्रेशी के सिफेमेली, तो पूरी एक्जमपल ने, त्रेटर डाइनेमस, two plus four, और साथ में आपको लेना था, वेरिशन लेंथ में, सालिविया, और तूल्सी वाला, डाइनेमस कंडिशन, अब इसमें क्या हो, कि आपके ब्रेशी के सिफेमेली, डिटेल में भी नहीं है, और ये कंडिशन कहा तेरी के वहाँ जाए, वेरिशन लेंथ में, क्यों इस तरह लिक्षर, टेटर डाइनेमस, और मस्टर और सालिविया, तो आपको पूरी फैमेली की वहाँ बात करनी थी, तो ये क्यूशन बहुत इंपोर्टेंट है, और आप समझ चूके होंगे, क्यान है, कि यहाँ पर रेडल सेमिश्ट्री फांड इंदा फ्लोर अर्यी सन्दी किस में पाहि जाती है, तो ट्रैफॉलियम में, पाईजम में, केस्या में, तो ट्रैफॉलियम, पाईजम और ये केस्या, यह leguminosy और सफाबेसी से related है तो फिर ब्रेसी का तो according to this question answer will be 4, clear, next question number 25, free central placentation is found in muck तक सी बिजाननास किसमें पाया जाता है, तो आप समझ सकते हैं कि इसमें तो parietal होता है, आरजी मोन और मस्टरड में तो parietal होता है ब्रेसी का वो ही parietal हो गया, clear, citrus अभी आपका पहले question आ गया, एक्जिल हो गया, citrus में, तीन फैमिली, मालवेसी, सोलनेसी, लीलेसी में और citrus में, एक्जिल प्लेसेंटेशन हो गया, डायंतस, तो यह बहुत फ्री सेंटरल, instead example, फ्री सेंटरल मतलब, पहले कारपल मार्जिन टच करते हैं, सेप्टाई बनते लिए बाद में, वो डेस्टर हो जाते हैं, और फ्री सेंटरल, जो प्लेसेंटेशन है, तो वह आपका होता है किसमें, डायंतस में, प्रिम्रोज में, clear, तो डायंतस में होता है, according to this answer will be 4, clear, next, question number 26, इन बोगन विल्या, थ्रोन और दा मोडिफिकेशन हो, बोगन विल्या में काटे किसका रूपांतरन है, clear, तो आप समझ सकते हैं कि, बोगन विल्या, कुकरबिटा के परतार में, बोगन विल्या काटे, होमोलोगस है, तो इस्ट की फिल्या गलत हो जाएगा, according to this question, answer will be 2, clear, next, question number 27, plant which produce characteristic pneumatophores and so vivipari belong to, भोथ important question, student, भोथ याच्छा question है, तो पादप जो, मलदा, plant, plant which produce characteristic pneumatophore and so vivipari, कि जिन में 100 मूले पाया जती है, pneumatophore पाया जती है, रेस्परेशन के लिए रूट मलब अपवाड ग्रो करके बाहर आ जाती है नुमेटोफोर होता है आप समझ सकते हैं राइजोफोरा में सोरेंसिया में आप समझ सकते हैं नुमेटोफोर्स आती हैं आप जानते हैं और आप से सबसे इंपोर्णे लाइन दिये कि वीवी पेरी इसको करते हैं तो यह मैंगरोब वेजिटेशन है और मेंगरोब वेजिटेशन आप समझ सकते हैं कि अनुमाय साल्टे मार्सी रिजन है तो आप समझ सकते हैं कि यह प्लान्य कई करते हैं और utan जाल्दब क्य?」 जाए जो पादपक है न्यू सीडलिंग जो नवद भीद पोदा है वो इस तापित होता है दलदल के अंदर तो इसको पर बोलते हैं वीवी पेरी यह स्पेसल करेक्टर है तो यह बिल्कुल लओन है दलदल में यानि मार्सी सेलाइन मार्सी रिजन में पाए जाते हैं तो आप समझ स सबसे इंपोर्टेंट थी वीवी पेरी में आपको बता दीके डिर्यक्ट सीड नहीं होगा तो यह न्यू सीडलिंग को रिमूव करते है तो छोटा सा पादपक बढने के बाद वहां स्तापित होता है कि लिए तो इस्टुडेंट अकॉर्डिंट से आंसर वाल भी फस्ट बाकी बालुकोद भीद, यानि सैमोफाइट्स, मीजोफाइट्स और यह नहीं होगा, किलियर, बहुत अच्छा क्यूश्यन है, next, question number 28, coconut fruit is, नारियल का फल किस परकार का है, मैं आप बता चुकोंगा, mango और coconut क्या है, सिंपल फ्रूट हैं, और बेरी नहीं है, किलियर, नट नहीं है, और कैप्सूल नहीं है, तो क्या है, डूफ फ्रूट से, तो अकोडिंग दिस्कूशन आंसर विल भी, 4, yes, next, question number 29, root है, developed from the region of, मूल, रॉम, किस से विक्षित होते हैं, तो आपको मैं बताना चाहता हूँ कि, जो region of root होते हैं, root के 3 region है, 3 regions आपके हैं, सबसे पहले dividing cells की, कुछ dividing cells का region है, merismatic region है, जो highly metabolic active होता है, dense protoplasm, फिर आप जानते हो, elongation zone है, clear, और उसके बाद में आपका क्या है, जो differential cell का maturation zone है, तो maturation zone, वहाँ पर ETS, GTS, VTS हैं, तो वहीं से आपके root hair, differential time in root hairs आपके हैं, तो root hair zone हो गया, तो merismatic zone, elongation zone, maturation zone, और ये root hair zone, clear, तो maturation part से root hair, आपके, आपके, जो epidermal appendix, epidermal out of growth हैं, तो आप समझ सकते हैं, coding discussion, elongation, root cap, marismatic, ये protection में root cap होता है, तो आपका हो जाएगा maturation, और आप भी समझ सकते हैं, कि जो marismatic cell है, वो single, marismatic से जो two daughter cells form होती है, marismatic cell से जो two daughter cells होती हैं, उनमें से one is continue dividing, ये तो continue dividing करे, new cell add करती जाएगी, और one, elongation में जाएगी, structural functional changes होंगे, और फिर differentiate होगर mature cell हो जाएगी, तो differentiate होगर mature cell होती है, वहीं से आपके, आप समझ सकते हैं, जब mature, differentiate होगर permanent cell बन जाती है, तो ETS, GTS, VTS, epidermal tissue system, ground tissue और vascular tissue, तो epidermal system की appendage ये क्या root है, तो यहां maturation zone आपका answer होगर, answer will be 4, clear, बहुत important question है, then next, question number 30, numato 4 occurring, साउसन मूल किस में होती है, तो ये फिर वही question और बहुत important question, कि भई, मासारी पात्पों में, कार्णियोस प्लांट में होती है, submerged hydrophytes में, जननिमगन जलोद में होती है, free floating hydrophytes में, साउतंतर रुपलाव जलोद में होती है, या फिर हैलोफाइट्स में, लवनोद में, किलियर, next, question number 31, sweet potato जिए modified, सकरकंद किसका रुप आंतरण है, तो आप समझ सकते हैं कि sweet potato तो stem है, लेगिन sweet potato सकरकंद root है, adventious root है, tuberous root है, जो इंचाने बता रखा है, तो tap root नहीं होगा, rhizome, ये तो stem ही हो गया, adventious root, according to this answer will be third, किलियर, stem नहीं होगा, तो student आप जानते हैं, tuberous root है, sweet potato सकरकंद है, आपोमिया बताटा है, तो according to this answer will be third, किलियर, next, question number 32, persistent, new cellist is the seed is known as, आप समझ सकते हैं कि जो new cellist होता है, उसी से mmc डवलप होती है, फिर mmc, mega spore, फिर mega spore, फिर mega spore से female gametophyte, जो embryo sec form होता है, clear, तो फिर बाद में new cellist almost use हो जाता है, consume हो जाता है, और फिर अपने जीज़ों आगे पढ़ते हैं कि जो endosperm अगर completely consume हो जाए, क्या endosperm, तो non endospermic seed होते हैं, dicote mostly, और रिमेन रहे जाए endosperm, तो endosperm होते हैं, monocote, लेकिन new cellist अगर रिमेन रहे जाए, persistence new cellist रिमेन रहे जाए, तो उसको आप परिस्पर्मिक, जो काली मिर्च और चुकंदर है, परिस्पर्मिक सीड, तो उसको आपको ओगए परिस्पर्म, है ना, यह parent sporophyte 2N है, तो according to this question, hyalum नहीं होगा, tagman नहीं होगा, चले जानहीं होगा, यह तो पार्ठ है उसके, और आपका परिस्पर्म हो जाएगा, परिभुन पोसी, क्लियर, according to this answer, will be 4, क्लियर, next, question number 33, placentation in which ovule develop on the inner wall of the ovary, और in peripheral part, उस बिजान न्यास को क्या कहा जाता है, जिसमें बिजान अंडा से की बित्री बित्तिया परिदी भाग में विक्षित होते हैं, तो आप समझ सकते हैं कि, जहां margin टच करते हैं, कारपल के, और कारपल के margin जह टच करते हैं, उनकी inner wall पर यहें परिफ्री रिजन में ऐसे यह parietal placentation होता है, ब्रेशी के से family में यह unilocal होता, initially, बाद में रैपलम, pseudo-ceptar, रैपलम फोर्म होन से, बाइकरपलरी के कंडिशन हो जाती है, तो इसको आप कहते हो parietal placentation वित्तिये, क्लियर, तो यह बहुत important बात हो गई, according to answer will be first, three central होगा नहीं, एकजल होगा नहीं, बैसल होगा नहीं, क्लियर, तो according to this question, answer will be first, और बहुत important है, क्लियर, next, question number 34, तो morphology complete हो गई, अब आपका anatomy का part start हो गया है, क्लियर, तो question number 34, lenticles are involved in, वातर अंदर क्या करते हैं, आप जानते हो कि, जब जो woody plant होते है कास्टी पोदे होते हैं, उनमें secondary road होती है, extra stear, जो cork, ambient, phallogen, inside phallodrome, outside phallum, आप समझ सकते हैं, कि secondary cortex, जो cork cells होती हैं, तो वहां, complementary cells से आप जानते हैं, lentical form होते हैं, lentical वातरंदर होते हैं, जो कास्टी पोदोपरी होते हैं, और वातरंदर का primary function है, gaseous accents, थोड़ा बहुत transfer 0.1% लेकिन man function है, gaseous accents, यह कभी भी question आए, तो आप समझ पा रहे हैं, कि food transport नहीं होगा, photosynthesis नहीं होगा, transpiration, लेकिन उससे ज्यादा important आपका होगा, gaseous accents, according to answer will be 4, clear है, next, question number 35, इंटरफेस्टिकुलर केम्बियम डवलप फ्रॉम दा साइल सोप, अंत्रा पूली एदा किसकी कोशिका से विक्षित होता है, endodermis नहीं होगा, pericycle नहीं होगा, medullary ridge, correct answer है, gylum perenchyma नहीं होगा, कैसे medullary ridge है, कैसे होगा है, आपको समझाता हूँ, कि जो dicode stem है, dicode stem, तो dicode stem में जो vascular bundle होते हैं, conjoint, collateral, open, क्योंकि outer phloem, phloem और gylem same radius पे तो conjoint, outer phloem तो collateral, और ये बीच में camion, the conjoint, collateral, open, ये metagylem, andar condition, ये proto gylem, ये phloem, अब ये ring में arrange होते हैं, ये same size के होते हैं, और ring में arrange होते हैं, ये ring में arrange होते हैं, similar size के ring में arrange होते हैं, clear, ring में arrange होते हैं, तो यहाँ आपकी cambium है, जिसको आप बोलते हो, intra-fascicular cambium, intra-fascicular cambium, एक मातर cambium जो, intra-fascicular cambium, जो primary है, PMT, primary mathematic tissue, और यहाँ आपकी pit है, center को ये pit, और इसका extension जो यहाँ पर medullary range, clear, ये primary structure होगी, diacode stem की, अब आप जानते हो, जब भी secondary growth होती है, तो first point है de-differentiation, तो यहाँ first of all, de-difference किसमे होगा, de-difference primary medullary range, जैसे ही primary medullary range में de-differentiation होगा, जैसे ही primary medullary range में de-differentiation होगा, तो ये तो intra है, और intra है, clear, ये तो intra है, और यहाँ आपका बातरे के आपकी दवलब हो जाएगी, inter-fascicular cambium, inter-fascicular cambium, inter-fascicular cambium, जो VB के बीच में होती है, और वो medullary range के de-differentiation से form होती है, तो आपको secondary growth के लिए हमिसा डाइकोड stem की, या monocode stem की, या monocode position ने डाइकोड stem की, डाइकोड की आपको primary structure मालूँ होने चाहिए, और primary structure में फिर lateral condition, lateral medullary stem से आपकी होगी second growth, तो first of all primary structure में फिर किस first point आपका de-differention होगा, तो किस में de-differention हो रहा है, यह medullary range में हो रहा है, तो आपका क्या form हो रहा है, interfascular, फिर intra और inter, intra और inter, मिलकर intra और inter, मिलकर क्या बनाते हैं, VC, vesicular, KMBM, जो stiller growth के लिए responsible है, yes or no, clear, according to discussion answer will be third, answer क्या होगा, third होगा medullary range, और बहुत important answer है, clear है, next, question number 36, age of tree can be estimated by, आप समझ सकते हैं किसी व्रक्स के आयू का अकलन, किसके दुरह किया जा सकता है, तो anatomy में internal structure में, अगर आप कास्टी व्रक्सों के आयू के लिए, एक branch होती है dendrochronology, व्रक्स काला नुकरमन, और वो annual ring को count करके, वो age को define किया जाता है, estimate किया जाता है, clear, तो according to discussion, number of annual ring, यह correct answer हो गया, clear, बागि diameter भी heart would, इससे कोई mean ही नहीं है, clear, आप समझ सकते हो, heart or self would, तो जब autumn or spring की concentric rings बनेंगी, तब वो possibility है, height गर्थ का कोई mean ही नहीं है, और biomass का कोई mean ही नहीं है, question number 37, you are given a fairly old piece of dicode stem and dicode root, which of the following anatomical structure will you use to distinguish between two, आपको एक दिविजदर रितने और दिविजदर जड़ के काफी पराने टुकड़े दिए गए हैं, इसका महलब कास्टी है, secondary growth है, और आप समझ सकते हैं कि भी काफी पराने टुकड़े आपको दिए गए हैं, mature हैं, आप उन दोनों में प्रभेद करने लिए कौन सी सारीक सर्चना को इस्तिमाल करेंगे, आप कैसे उन दोनों में अंतर कर पाएंगे, तो आप जानते हैं, जो सेकेंडरी जालम तो दोनों में होगा, वुड, किलियर, फिर सेकेंडरी फ्लोयम, इस बेसिस पे भी नहीं कर पाएंगे, प्रोटो जायलम, इस बेसिस पे अपने 100% कर पाएंगे, कि भी आपको एक दिवीजब्री तन्य और एक दिवीजब्री जड़के काफी प्रेंट टुकड़ी दे गए, आप दोनों में प्रभेद करने के लिए, कौन सी सारीक सर्चना को आप इस्तिमाल करेंगे, तो बेटाजी आप ध्यान दे देखो, आप वहाँ पर इस्तिमाल करेंगे प्रोटो जायलम, क्योंकि आप अच्छे से जानते हैं, कि जो जायलम का डवलप्मेंट होता है, तो पैरिफ्री रीजन होता है, पैरिफ्री रीजन आपका पैरिसाइकल है, तो पैरिफ्री रीजन में जैसे पर Central Region के और आएं तो Metagylem है Metagylem तो Proto-Gylem, Periphery Region के और यह Metagylem तो यह आपका होता है Exarch और अगर Periphery Region के और Metagylem हो Metagylem और फिर आपका Proto-Gylem हो तो यह आपके Condition होती है Endark Clear? यह आप समझ सकते हैं कि Periphery से Central के और यह Periphery Central के और तो यह Metagylem, यह Proto-Gylem, यह Endark Condition है तो आप समझ सकते हैं कि Periphery Region के और आप रूट की Anatomy आप देखें तो आप दिमाग लए Proto-Gylem कहा है? Periphery Region में है Then फिर Metagylem है Clear? और वहाँ आप देखते हैं Centrifugal वह पूरा Difference देखते हैं Clear? तो आप समझ पा रहे हैं कि यहाँ पर Proto-Gylem के basis पर आप यह कर देखेंगे तो According to this answer will be third next Question No.38 Trachate differ from other Trachary element in वहाही नहीं कहा है अन्य वहाही की अतत्तों से तो देखो कि जो Trachary element होते हैं जो primitive है यूनिवर्सल जो Trachary element है वह तो Trachades है क्योंकि टेरेडो में भी है जिमनों में भी है एंजियो में भी है Trachades Trachades Unisal होते हैं Trachades इस form में tapering end होते हैं Narrow में tapering end और उसमें perforation plate नहीं होती है endwall non-perforated होती है endwall क्या होती है non-perforated endwall is non-perforated it means perforation plate नहीं होती endwall non-perforated होती है clear और यह vessel है तो जो vessel होती है ऐसे multicellular होती vessel elements होते हैं और वो endwall endwall perforated होती है endwall क्या होती है perforated है और perforation plate होती है perforation plate तो यह क्या होती है longitude Unally arrange होती हैं से vessels हैं वो कैसे arrange होती जाएंगी longitude Unally और straight conduction करेंगी advance हैं और यह हम इसा zigzag form में यह यह से कैसे रेंज होंगी जिग जेग फॉम में होंगी यह से जिग जेग फॉम में होंगी किलियर तो जिग जेग फॉम में होंगी तो यह पिर मिटिव है किलियर तो अब आप देखें कि है के स्पिरिन मीन ही नहीं के स्पिरिन स्टिप तो पहले का पार्ट है बीइंग इंड वर्फॉरेट एच दिर्थ होना कि ट्रेकेड एंड वर्फॉरेटेड है पर्फॉरेशन नहीं है तो यह correct answer है किलियर लेकिंग नुक्लियस वो तो मतलब भी नहीं है बिंग लिगनिफाइड दोनों लिगनिफाइड है किलियर और जनरली आप समझ सकते हैं कि दोनों में वो देड होने पर नुक्लियस लेक हो जाता है लेकिन यहाँ पर आप सबसे इंपोरेशन प्लेशन की सबसे इंपोरेशन इसका है एंडोर नौन परफोरेटेड एंडोर टैपरीं नौन परफोरेटेड और प्रिमित्व जिगजज़ अंड़ क्ड़शन प्लेटuft कंपाॉर प्रेशन प्लेट है और स्टेट कंडेक्शन यस और नो तो अकोड़न दिस्कूशन आंसर विल भी सेकेंड बहुत इंपोर्टेंट के लिए और यह सबसे बड़ा मेजर डिफरेंस होता है ट्रेकेड और वैसल में के लियर नेक्स्ट क्योशन नमर 39 तो इस्टुट देखे वैस्कुलर बंडल इ सबसेक्षन को क्लोज क्यों है कि आप समझ सकते हो एक वीवी का टाइब ऑटा कॉन जोइंट अब पहले एक रेडियल होता है रेडियल यह थो सबहुन इस डिक कोड में अल्टरणेट रेट सामनें शान पूरेampfलायलम आल्टरणेट में में रेडियल एक फॉमनोंतरी कॉआ different radius पे हैं। Sonrouujanम ग miracles एक साथ हुए सब्धास लिए तो Sam Emir Realis पर आज है है यह फिलोयम को और यह जाइलम। अब और आउंटर flowовых तो Collatoril हो गया और collatoril में भी open और close कि जो phloem और जाइलम है उनके बीच में यहाँ cambium ring है cambium है तो यह क्या हो गया open और जाइलम phloem जाइलम phloem यह phloem में जाइलम लेकिन यहाँ cambium नहीं है, cambium absent है cambium absent तो फिर यह क्या हो गया close हो गया, तो conjoined collator may be open in dicode stem और may be close in monocode stem और dorsi ventral dicote और isobilator monocode leaves yes or no, तो clear सी बात है कि भई vascular bundle in monocode are considered be close कि जो monocode होते हैं, monocode stem उसमें vascular bundle को close considered किया जाता है, बंद परकार के होते हैं तो बंद क्यों होते हैं gylem is surrounded all around flowem ऐसे तो concentric हो जाएगा, गलत और फिर आप समस्द रहें कि ए बंदल सीथ surrounded तो इसे भी रोंगो आपका हो जाएगा cambium is absent ये correct है, cambium absent तो क्या है? close है, और cambium present हो तो क्या है? open है, और there are no vessel with perforation, इसका mean ही नहीं है according to this answer will be third clear? question number 40 देखिए major characteristic of the monocort root is the presence of एक बीजपत्री जड़ का मुख्य लक्षन किसकी उपस्तिका होना है तो cambium sandwich between phloem, jylem, possible ही नहीं है clear? open vascular bundle possible ही नहीं है, scattered vascular bundle possible ही नहीं है, vascular without cambium हाँ, समन न्यास उसमें radial VB होते हैं और वहाँ cambium absent होती, conjunctive tissue dicot में हो सकता route में, भागी cambium absent उतार अलग लग radius पे होते हैं, बीच में तो possible ही नहीं है, clear? तो next question number 41 student ध्यान दें in a ring girdled plant एक वले बंदित पादप में भाई आप वले करण प्रयोग किया गया था तो dicot में ही किया गया था dicot, जो primary stick dicot plant होते हैं हर्दो dicot system में herbaceous system में किया गया था तो जैसे प्रवातरी की वले की रूप में तो आप समझे डाइकोड प्लांट के अंदर conjoined collateral west color बंड़े होते हैं conjoined collateral open और वो एक ring में होते हैं वो एक ring में होते हैं तो आप समझ सकते हैं कि इस form में वो एक properly ring में होते हैं use steel आपकी होती है clear? अब अपन अगर outer उसके अपन बात रेकी वले अठाएंगे ऐसे तार तो वले बनाएंगे तो phloem remove हो जाएगा phloem और आप जानते हो कि phloem remove हो जाएगा phloem remove हो जाएगा clear? तो phloem food material को ट्रांसपोर करता है organic solute को source से sink की और flow होता है generally leaves source होती है तो जैसे आप ring बनाओगे तो food आप जानते हो ट्रांसपोर नहीं होगा root की और यह गलत हो जाएगा the suit dies first नहीं और यह भी गलत है the root dies first यह correct है कि पहले कौन मरेगी root क्योंकि food का ट्रांसपोर उदर नहीं होगा clear? और the suit and root die together यह जानते है यह नहीं होगा according to this question answer will be third clear है next question number 42 read the different component from A to D in the list given below and tell tell the component with reference to their arrangement from outer side to inner side in a woody diacode stem नीचे दीगी सुच में A से D तक विविन अव्यों को पढ़ें एकास्टी दीविस्वित तने से बाहर से बिथर के और उनकी व्योस्ता का साही करम बताएं तो आपको बताए गया woody diacode stem अब बेटाजी ध्यान दो कि diacode और वो भी woody cast ही है इसका मलों उसमें secondary growth हो गई है और पहले stellar growth westcular cambium से secondary जायरम और secondary form बन गए है और फिर extra stellar growth तो कुछ चीज़ आपको दीगी कि आउटर से आपको inner cure arrange करना है तो आप समझ सकते हैं कि यहां पर जो secondary cortex है तो बेटा जी आप बात करते हैं कि जो secondary cortex है secondary cortex वो phallodrum है phallodrum और आपको पताए कि वो phallogen core cambium जो extra stellar part में secondary responsable है उससे develop हुआ है किलियर उसके बाद आपको wood दिया है wood आपका secondary gylem होता है secondary gylem कास्ट, wood किलियर उसके बाद आपको secondary phallodrum दिया है किलियर और phallum आपको दिया है तो बेटा जी आप ध्यान दें कि जो westcular cambium होता है जो आप समझ सकते हैं कि diacode stem में जो यह westcular cambium मनता है किलियर अब inside secondary gylem center के और outside secondary phallum और फिर primary gylem यह center पे चला जाता है और यह secondary phallum यह secondary gylem wood और फिर आपका होता है यह growth stellar growth होती होने के बाद आपका होता extra stellar growth तो वहाँ phallodrum मनता है inside phallodrum और outside phallum तो सबसे outermost क्या होगा का और phallum होगा ता इसको आप first number दोगे phallum को फिर आप इसको दोगे secondary cortex phallodrum को दोगे second number दोगे फिर आप किसको दोगे third number phallum को दोगे और सबसे a од wild whenever दोगे b point को four point तो यहाँ पर D पहले आप किस पर होगे D D के बाद A, A के बाद क्या है, C, और लास्ट में आपका क्या है, B, तो अकोर्डिन दिस्ट आंसर विल भी, फस्ट, यह सोर नो, तो आप आंसर फस्ट हो गया, next, question number 43, specialized epidermal cells surrounding the guard cell or cold, आप कोई पता है, कि जो guard cell होती है, guard cell आपकी होती है, guard cell, specialized जो guard cells होती है, kidney sept होती है, तो यह तो आपका एक पेर होता, guard cells का, अब इनको जो surrounded करती है, यह surrounded आपकी करती है, यह आपकी होती है, specialized subsidiary cells, तो subsidiary cells आपकी psychose, आपकी होती है, strometal pore, a pair of guard cell, और subsidiary, जो strometal apparatus में आप अच्छे से देखते हूँ, clear, यह thick hole होती है, यह thin होती है, radial my isolation होता है, जो बहुत सारे structure आप देखते ही है, clear, तो according to discussion, complementary cell नहीं होगा, subsidiary cells, second answer हो जाएगा, clear, तो according to discussion, answer will be second, बाकी buliform भी नहीं होगा, lentical भी नहीं होगा, clear, next, question number 44, which of the following is made up of dead cells, इन में से कौन मर्द कोश्काओं का बना होगा, तो आपको पता है, कि सबसे पहले simple provenant tissue होते है, parent काइमा living है, colon काइमा भी living है, living mechanical tissue, isclean काइमा dead है, isclean काइमा fiber, yes, उसके बाद जाइलम में, जाइलम, ट्रेकेड वेसल, जाइलम, fiber, यह dead है, क्यों, जाइलम, parent काइमा living है, और phloem में तीन living है, c-tube, component cell और phloem, parent काइमा, phloem fiber dead है, clear, और जो डाइकोट में, एक्स्टाइस्टिल में जो फैलम बनती है, वो dead है, तो यहाँ क्या dead है, colon काइमा living है, phloem यह dead है, phloem almost living है, जाइलम पैन काइमा living है, तो according to discussion answer will be second, clear, next, question number 45, identify the wrong statement in context of heartwood, अंतर कास्ट के संदर जिन में गलत खतन को आप चुनिए, तो आप समझ सकते हैं कि जब vascular cambium से inside secondary gylem और outside ये vascular cambium से, आप समझ सकते हैं कि inside secondary gylem, outside secondary phloem, तो secondary gylem जब home होता है, तो आप समझ सकते हैं कि, जैसे मैं आपको बात करोगी, जो gylem form होता है, तो 2x5, 2x4, 2x3, 2x2, और 2x1, यहां primary gylem, तो आप समझ सकते हैं कि एक layer, cut off दो एक layer बनती है, फिर new बनती है, तो आगे के सक जाती है, तो आप समझ सकते हैं, सबसे oldest secondary gylem ये है, और सबसे new 2x5 है, clear, अब आप जानते हैं कि center पे जब space फुल्फिल हो जाता है, तो यहां vessels के बीचे जो paranchyma cells हैं, वो उनको block कर देती है, vessels के बीचे जो paranchyma cells हैं, यह paranchyma cells, यह उनको block कर देती हैं, उस hurtwood, जो dead होती है, non-functional होती है, वो कभी भी conduction में पार्ट नहीं करती, क्योंकि जैसे टाइलोसिस होती है, तो टाइलोसिस होकर भोग सारे material का, रेजिन, टैनिन, भोग सारे substance का जमाव, डिपोजिशन हो जाता है, तो dead हो जाता है पूरा, और वो गहरे रंकी हो जाती है, clear non-functional है, resistance है बैक्टिरिया के परतिरे से, clear, durable है, clear, तो it is highly durable, सही है, टिकाउज जादा होती है, क्योंकि microbes उस पर easily work नहीं कर सकते हैं, उसको easily destrony नहीं कर सकते हैं, decompose नहीं कर सकते हैं, it conduct water and mineral efficiency गलत हो गया, क्योंकि वो sapwood conduct करती है, hurtwood कभी conduction में पार्ट ही नहीं करती है, clear, क्यों dead होती है completely, और जो sapwood होती है, उसमें water के amount है, sapwood conduction में पार्ट करती है, तो functional है, non-functional है, यह wrong हो गया, it compared dead element with highly lignified wall, clear, highly lignified होता है hurtwood, clear, organic compound are deposited, बिलकुल, बहुत सार भी मैंने आप गया, tanine, regine, वो जमा हो जाते हैं, clear, तो मैंने आप वो सोट में सारी बाते बता दी, तो according to this question, आप से पूचा है कि, I didn't have a wrong statement, गलत खतन को आप से पूचा है, तो गलत खतन आपका यहां पर रोगा, second, यह answer will be second, clear, बहुत important question था, next, question number 46, the vascular cambium normally gives rise to, कि संवहनी एदा क्या बनाता है, तो आपको मिलोता है कि, जो dicoid stem होता है, उसमें दो प्रकार की ग्रोथ होती है, stealer growth, stealer secondary growth, stealer secondary growth, clear, और extra stealer, extra stealer, पहले आप जानते हो कि, stealer होती है, first of all देखो प्राइमरी structure बनती है, जब तक plant one year का हो जाता हुसके बाद, secondary growth start होती है, फिर इस्टीलर ग्रोथ होती है, clear, अब जो stiller growth होती है, उसके लिए कौन responsible है, vascular cambium, अभी मैंने आपको पहले बताए दिया, कि जब conjoint collateral open vascular bundle होते हैं, conjoint collateral open vascular bundle होते हैं, ये conjoint collateral open, क्योंकि phloem, ये gylem, और ये cambium, और ये ring में arrange होते हैं, ring में arrange होते हैं, तो first of all, medullary arrangement difference तो आपकी interfacial cambium होती हैं, तो vascular cambium बनता है, तो vascular cambium बन जाता है, तो vascular cambium हैना, inside तो बनाता है secondary gylem, और outside secondary phloem, तो first of all, stiller secondary बनाता है, तो vascular cambium का जो main part होता है, fugiform, तो vascular cambium में भी, दो part आपके होते हैं, main part उसका होता है, west cream थिक होता है, single aid होता है, और main part आपके होता है, fugiform, जो inside secondary gylem बनाता है, और outside secondary phloem बनाता है, clear, और यहाँ आपके होती है, जो ray initial जो यहाँ पर होता है, वो secondary medullary raise form करता है, तो अब यहाँ पर primary phloem का mean ही नहीं है, west cream cambium तो secondary merismatic tissue है, SMT है, तो secondary permanent form करेगा, यह तो possible ही नहीं है, secondary gylem, यह 100% correct है, peridrum, परितवक, और यह phelodrum, तो आप जानते हैं, एक्स्टाइस्टल ग्रोत में फॉम होते हैं, peridrum और phelodrum तो, core cambium से, phelodrum और outer, phelum, फिर phelum, phelogen, phelodrum, peridrum, और second form, bark, चाल, clear, तो वो तो मतलब भी नहीं है, तो यहाँ पर answer will be, second more correct, 100% correct answer, second, secondary gylem, clear, तो answer इसका क्या होगा, इस्टोमेटा इन ग्रास लीफ हार, ग्रास की पति में रंदर कैसे होते हैं, तो रंदर में जो गार सेल कैसी होती है, तो देखो, आइसो बाइलेटर लीफ है, और इस्पेसली ग्रास मोनो कोट है, और ग्रास में जो इस्टोमेटा होते हैं, तो stomata pore like structure जो guard cell surrounded होती है तो जो guard cell होती है grasses में वो dumbbell sept होती है कैसी होती है? dumbbell sept dumbbell sept होती है guard cell dumbbell sept guard cell होती है और यह आपका stomata aperture होता है stomata aperture होता है और यह dumbbell sept होती है जबकि dicote में kidney sept या bean seed sept होती है guard cell kidney sept या bean seed sept bean seed sept आपकी होती है card cells yes or no ऐसे radial micellation और जो भी आप जानती हो ये thick wall होती है ये thin wall होती है clear तो dumbbell sept ये CBC 9 का भी question है dumbbell sept तो instrument एन grass leaf rectangular barrel sept kidney sept or dumbbell sept तो answer will be 4 clear है next question number 48 case पर इस्टिप अकरिन case में पटिया कहा होती है case में पटिया वलकुट में होती है endodermis में होती है pericycle में या epidermis में तो आप समझ सकते हो endodermis में होती है क्योंकि endodermis में barrel sept cells होती है barrel sept ये से barrel sept cells होती है और barrel sept cells होती है तो इनकी जो radial और inner wall है और इनल और इनल वाल उस पे आप जानते हो की सुवेरीं का यहां रेडिल और इनल वाल पे आप समझते की यह डि पोजिशं होता है कि तो ढूते हो कैस्पेरियन स्टिप स्क्य swap एक स्टिप इस्फेसेली क्योशन नंबर 49 प्लांट हैविंग लिटल और नो सेकंडरी ग्रोथ आर वह पादप कौन से जिन में दित्तेक वर्दी थोड़ी आप बिलकुल ही नहीं होती है वह कौनी फर्स संकुधारी जिम्नोस्प्रम में तो 100% सेकंड ग्रोथ होती है साइकेड साइकेड भी जिम्नोस् में सेकंडरी रोत नहीं होती है कुछ एक अड़ेकस्ट्स में मोनो कोट में वह एना एना मोलस सेकंड गोट शो करते हैं बाकि नहीं होती है इसे चब में अ रिप्तिक जालब किसे भी आपको पह़ें.. अंदतरी से झालजिए आपको पहले बता चुके अपान कि भी सिलम यह तो खर कोर ए hard फार प honor फियeshकृ कल यह तो ग्रोद करेपाए गा इस ते नहीं उगा ए पार एक्शा इंप रमेरी मेरे इस टैम आंसर आपका होगा यह प्राम्री मेरिस टेम है तो आंसर क्या होगा थर्ड के लियर नेक्स्ट नम्मर 51 अनावर्थ बीजिए फ्लों में किसका भाव होता है तो आप अच्छे से जानते हैं कि जो जम्नोस्पम होते हैं उनके फ्लों के अंदर सीव ट्यूब 100% absent होती ही YouTube के प्लेस केुछ सोफिलس और सब-से important और सभी एंज्यों में लेकिन घ्म्नोसप्रम में घ्म्नोसप्रम में कमपेनेज़ के प्लेस पे albuminus cell होती है एलबुमेण सेल नहीं होती है तो YouTube और कमपेनेज़ बोनों का ही अभवा होता है किसमें जिम्नो स्पम में तो companion cell only बोथ सिव ट्यूब और companion cell 100% हो जाएगा क्योंकि सिव ट्यूब के पहले स्पे सिव सेल और यहाँ companion albuminus तो 100% correct answer है albuminus और सिव सेल यह तो present होती है और सिव ट्यूब only यह भी नहीं होगा तो more correct answer क्या हो गया सेकेंड क्लियर फर्स्ट और फॉर में आप इसकेंड मोर क्रेक्ट आंसर आपका हो गया तो according to the answer will be second क्लियर next question number 52 ग्रास लिउज कॉर्ल इन्वार दूरिंग वेरे ड्राइव इदर सेलेक्ट दा मोस्ट अपरपरेट रिजन from the following अत्यदिक सुस्क मोसम में घास की पत्या अंदर के और मूड जाती है फोल्ड हो जाती है इसके सब जो पिक कारण का आप चैन कीजिए तो आप जानते होगी ग्रासेज में बुली फोर्म सेल्स होती है बुली फोर्म सेल्स जब वाटर एक्स्ट्रा होता है तो वो वाटर को अब्जोर्ब कर लेती है और टरजिड हो जाती है जब वो टरजिड हो जाती है तो फैलती है टरजिड हो जाती है तो एक्सपेंशन शो करती है और leaf खुल जाती है, unfold हो जाती है अच्छे से वो transpiration शो करती है और जैसे water की deficience होती है, कमी होती है तो water का जैसे loast होता, वो flaccid हो जाती है सलत हो जाती है, और जैसे flaccid हो जाती है तो वो वापस rolling हो जाती है तो roll हो जाती है, और rolling होकर शिकुर जाती है, ट्रांस्वेशन को कम करने के लिए, वरना अन्रोलिंग हो जाती है, तो यहां पर आप समझ सकते हैं कि, सिरिंगेज ओप एर स्पेस इन स्पोंजी मीज़ो फिल, मीन नहीं है, टैलॉसिस, वहाँ कोई मीन ही नहीं, टैलोसिस तो सेकेंडर गोथ है, किलियर, closure of stomata ऐसा नहीं होता है flaccidity of buliform cells flaccid यह answer will be 4 वो flaccid होते ही क्या होता है rolling होकर roll होकर secured जाती है rounded हो जाती है और वो transmission rate को low कर देती है clear according to this question answer will be 4 clear next आप समझ सकते हैं तो student आप ध्यान दे 52 question थे एक question जो हमारी पीपटी में थोड़ा भूल से रहे गया है जो नीट 2019 का ही था और वो question आपका जो है वो है which of the statement given below is not true about formation annual ring in tree कि वरक्सों में वार्षिक वले के बनने विश्य में कौन सा खतन सही नहीं है तो यह बात है कि वहाँ दिया गए एनौल रिंग सबसे ज़ा किलियर बिस्टिंग कहां दिखती है टैंपरेट रिजन में सितोषन और जहां क्लाइमेट का फलक्टोशन बहुँ ज्यादा हो जलवायू का बहुँ ज्यादा परिवर्तन हो वहीं पर आपके एनौल रिंग सबसे किलियर दिखेगी तो कैसा लगा अगर आप बहुत अच्छे क्यूशन बहुत अच्छे सोलुशन आपको लगा तो आप इसको लाइक करें और उसके बाद आप जो पीडिये भी आपको प्रोइड करी जाएगी और एलसी इस महामारी के संकट काल में आपके साथ है और आगे सागे आप इन वीडियो को सेर करें और भी स्टोट के हैल्प करें हम आप कंट्यूनिय आपको इस सोलुशन देते जाएंगे थैंक्यू वेरी मुच